हेलो बच्चा लोग, क्या हाल चाल? मस्त और स्वस्थ। इसी स्वस्थता के साथ हम पहुंच चुके हैं टेंस की सीरीज में past perfect continuous interrogative sentence. इसके पहले हम प्रेजेंट का जितना भी पोर्शन था वो ख़त्म कर चुके हैं और पास्ट का जितना भी पोर्शन था उसमें भी ख़त्म कर चुके हैं। ये समझिए लास्ट लेक्चर, और इसके बाद एक और लेक्चर आएगा इसी का, past perfect negative plus interrogative sentence. इसके बाद हमारा पास्ट का पूरा लेक्चर और प्रेजेंट का पूरा लेक्चर टेंस की सीरीज में ख़त्म हो चुका है। यदि आप वीडियो नहीं देखे हैं तो आप सबसे पहले जाके वीडियो प्यारा सा देखिएगा और नोट बनाइएगा। ठीक, चलिए नहीं नोट बनाएंगे तो एक प्ले लिस्ट बना दिया गया है, उसमें जाके सारा वीडियो आप इजीली देख सकते हैं। ठीक, क्योंकि टेंस के बिना देखा जाए तो इंग्लिश अधूरी रहती है। ठीक है, चलिए टेंस तो आपको आना ही आना चाहिए। आप यदि किसी भी क्लास में हैं तो टेंस आपको कंपलसरी है। ठीक, चलिए आपका प्यारा सा वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। जैसे कैसे पहचानेंगे कि ये पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस ही है, कैसे पहचानेंगे? तो सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए, पहचान पता होना चाहिए। क्या लिखा है पहचान? जिन वाक्यों के अंत में आ रहा था, आ रही थी, आ रहे थे, आ रही थी आदि शब्द आते हैं तो उनका अनुवाद पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस के अंतर्गत किया जाता है। क्या? जिन हिंदी वाक्यों के अंत में आ रहा था, आ रही थी, आ रहे थे, आ रही थी आदि शब्द आते तो उनका अनुवाद किसमें किया जाता है? पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में किया जाता है। चलिए देखते हैं नीचे आपका कौन सा इंट्रोगेटिव सेंटेंस। ठीक है, ठीक, ये आपका इंट्रोगेटिव सेंटेंस। अब इसे समझिए क्या लिख रखा है। ठीक है, आप ध्यान से सुनिएगा। ठीक, देखिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस मतलब प्रश्नवाचक वाक्य लिखा है, क्या लता वर्षों से गीत गा रही थी। अभी क्या बोले, जिन हिंदी वाक्यों के अंत में आ रही थी, आ रहे थे, ई रही थी, ये सब आदि वर्ड आते हैं तो पास्ट परफेक्ट के अंतर्गत रखा जाता है। तो ये बताइए इसमें आ, इसमें से आ गया ये रही थी, तो इतना जो वर्ड है ये किसके अंतर्गत आता है? पास्ट परफेक्ट टेंस के अंतर्गत, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस के अंतर्गत आता है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस है या नहीं। अब देखिए इंट्रोगेटिव मतलब कोई भी प्रश्नवाचक वाक्य होना चाहिए। ठीक, जैसे क्या, क्या वर्ड जो स्टार्टिंग में आया है, ये वर्ड जो आया है तो बताओ किसको सेटिस्फाई कर रहा है? इंट्रोगेटिव यानी प्रश्नवाचक शब्द को सेटिस्फाई कर रहा है। ठीक है, तो इससे पता चलता है ये जो पूरा सेंटेंस है, क्या लता वर्षों से गीत गा रही थी, तो ये जो पूरा सेंटेंस है किसका? Past perfect continuous interrogative sentence का वाक्य है। ठीक, ये था इसको अब बनाने का नियम। अब इसे कैसे बनाया जाएगा कि पहले क्या लिखें, कर्ता लिखें कि प्रश्नवाचक वाक्य लिखें कि सहायक क्रिया लिखें, क्या लिखें, यही सब हमें क्या पाना चाहिए। सबसे पहले हम चलते हैं बनाने का नियम और एक प्यारा सा यहाँ से सूत्र देखेंगे। ठीक है, चलिए हम बनाने के नियम पर चलते हैं।
ये रहा आपका बनाने का नियम। पहला नियम आप ध्यान से सुनिएगा, हर एक नियम को आप ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। देखिए, यदि वाक्य की शुरुआत, यदि वाक्य की शुरुआत क्या शब्द से हो तो सहायक क्रिया के रूप में किसका प्रयोग करते हैं, हैड का प्रयोग करते हैं। दोबारा सुनिए, यदि कोई भी हिंदी अंग्रेजी हिंदी वाक्य है, वो शब्द किसे, यानी वाक्य इन शब्दों क्या शब्द से स्टार्ट होता है, किससे क्या शब्द से स्टार्ट होता है, तो सबसे पहले सहायक क्रिया के रूप में हमें क्या लिखना पड़ेगा, हैड लिखना पड़ेगा, ठीक, हैड लिखनी है। उसके बाद ये कंडीशन पहली थी, अब मान लेते कंडीशन चेंज हो जाए, ठीक, मतलब प्रश्नवाचक वाक्य सबसे पहले आए तो हम क्या हैड से स्टार्ट करेंगे, ठीक, क्या से स्टार्ट हुआ तो हमने हैड से स्टार्ट किया, स्टार्ट किया। अब मान लेते वही क्या और कोई प्रश्नवाचक वाक्य वाक्य के बीच में आ जाएगा तब कौन सा कंडीशन लगाएंगे। उसके लिए यदि प्रश्नवाचक की शुरुआत क्या से न होकर वाक्य के बीच में प्रश्नवाचक शब्द आए, प्रश्नवाचक शब्द क्या हो सकते हैं, कैसे, क्यों, कहाँ, कब, ये सब यदि वाक्य के बीच में आए तो सबसे पहले उसकी अंग्रेजी लिखते हैं, ठीक। यदि क्या से स्टार्ट होती है तो हैड का प्रयोग। अब क्या से स्टार्ट न होकर प्रश्नवाचक शब्द जो है किसी वाक्य के बीच में आए तो सबसे पहले अंग्रेजी उठाकर उसकी लिखते हैं। उसके बाद जो भी चीज़ रहेगा आपको लिखना पड़ेगा। जैसे अब नीचे दूसरा क्या दे रखा है, अब सुनिए यहाँ से सबसे पहले क्या लिखना, ये सब कंडीशन के होने के बाद यानी सब्जेक्ट यानी कर्ता को लिखते हैं, उसके बाद बीन का प्रयोग करते हैं। कर्ता के तुरंत बाद हमें क्या का प्रयोग करना, बीन का प्रयोग करना, B double E N been का प्रयोग करना, ठीक। उसके बाद मुख्य क्रिया का आईएनजी फॉर्म, जो भी आपकी मुख्य क्रिया रहेगी, मेन वर्ब रहेगा, उसका कौन सा फॉर्म, आईएनजी फॉर्म आपको लिखना पड़ेगा। किसका, आईएनजी फॉर्म लिखना पड़ेगा, ठीक है, आईएनजी फॉर्म लिख दिए। उसके बाद आते हैं क्या होता है, उसके बाद अन्य शब्द को ऐसे ही लिख देते हैं, मतलब जो भी अन्य शब्द बचा हुआ है उसकी अंग्रेजी उसके बगल में आपको लिखते चले जानी है, ठीक, इतना हुआ। अब आते हैं नेक्स्ट पे, उसके नेक्स्ट बात क्या करना, उसके बाद वाक्य के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगाना मत भूलिएगा। यदि इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहीं भी रहे तो ये यदि चिन्ह लगा हुआ है तो समझ जाइए कोई भी सेंटेंस है, कोई भी सेंटेंस है, यदि ये वाक्य, वाक्य में ये वाक्य के अंत में ये चिन्ह लगा तो समझ जाइए वो प्रश्नवाचक है, ठीक। तो ये आप लगाना न भूलिएगा। एक क्विक देखते हैं, दोबारा सुनते हैं। यदि वाक्य की शुरुआत क्या शब्द से होती है तो सहायक क्रिया के रूप में हैड का प्रयोग करते हैं, ठीक। अब सुनिए, यदि वाक्य की शुरुआत क्या शब्द से न होकर कोई प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के बीच में आ जाए तो सबसे पहले अंग्रेजी उसकी लिखती है, उसके बाद हमें कर्ता यानी सब्जेक्ट लिखते हैं, सब्जेक्ट के बाद बीन का प्रयोग करते हैं, उसके बाद मुख्य क्रिया का आईएनजी फॉर्म लिखते हैं, उसके बाद अन्य शब्द को लिख देते हैं, उसके बाद लास्ट में प्रश्नवाचक चिन्ह लगाना नहीं भूलते हैं, ठीक। ये इतना हुआ। अब इसी के बेस पे हम एक प्यारा सा सूत्र बनाते हैं, ठीक, सूत्र बनाएंगे, ठीक है। चलिए आपका सूत्र बनाते हैं। हम क्या बोले हैं, यदि वाक्य की शुरुआत क्या से होती तो सबसे पहले, सबसे पहले क्या लिखना है, सहायक क्रिया, सहायक क्रिया के रूप में, सहायक क्रिया के रूप में हैड का प्रयोग करते हैं। उसके बाद हम क्या लिखते हैं, कर्ता लिखते हैं। उसके बाद हम क्या बोले हैं, बीन लिखते हैं। बोले थे कि नहीं, ऐसी को चिपकाते चले जाना। उसके बाद बोले थे जो भी आपकी मुख्य क्रिया रहेगी, मुख्य क्रिया का कौन सा फॉर्म, आईएनजी फॉर्म लिखनी है, ठीक, मुख्य क्रिया का आईएनजी फॉर्म। उसके बाद क्या लिखना है, अन्य शब्द को ऐसे ही, अन्य शब्द को ऐसे ही लिख कर क्या लगा देना है, ये वाला चिन्ह लगा देना है, ठीक। ये था सूत्र पहला। यदि वाक्य की शुरुआत क्या से होती है तो सबसे पहले हैड का प्रयोग, उसके बाद कर्ता, उसके बाद बीन, उसके मुख्य क्रिया का आईएनजी फॉर्म, अन्य शब्द को लिखकर लास्ट में ये चिन्ह लगा देते हैं। ये कंडीशन थी। अब मान लेते हैं प्रश्नवाचक वाक्य क्या शब्द स्टार्ट में नहीं आकर बीच में आ जाए तो क्या लिखना है, सबसे पहले उस प्रश्नवाचक, प्रश्नवाचक क्या लिख दिए जी, प्रश्नवाचक, प्रश्नवाचक शब्द जो भी रहेगा, प्रश्नवाचक शब्द में क्या आ सकता है, जैसे क्यों आ सकता है, कब आ सकता है, कहाँ आ सकता है, कैसे आ सकता आदि। तो सबसे पहले उसकी अंग्रेजी उठा के लिखते हैं। उसके बाद क्या लिखने हैं हमें, सहायक क्रिया के रूप में, सहायक क्रिया के रूप में, सहायक क्रिया के रूप में किसका प्रयोग करते हैं, हैड का प्रयोग करते हैं। उसके बाद हमें क्या लिखना है, कर्ता प्लस क्या लिखना है, मुख्य क्रिया जो भी रहेगी उसका क्या करना है, आईएनजी फॉर्म लगाना है। कौन सा फॉर्म, आईएनजी फॉर्म लगाना है। उसके बाद क्या बोलना है, अन्य शब्द को, दिख रहा है ना, अन्य शब्द को ऐसे ही लिखकर और लास्ट में ये वाला चिन्ह लगाना मत भूलिएगा। क्या बोले हैं, यदि वाक्य की शुरुआत क्या से न होकर प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के बीच में आ जाए तो सबसे पहले उसकी अंग्रेजी लिखते हैं, उसके बाद सहायक क्रिया के रूप में हैड का प्रयोग करते हैं, उसके बाद कर्ता का प्रयोग करते हैं, ठीक, कर्ता का प्रयोग करते हैं, मुख्य क्रिया का आईएनजी फॉर्म प्रयोग करते हैं, मुख्य क्रिया का कौन सा फॉर्म, आईएनजी फॉर्म, अन्य वर्ड को ऐसे ही लिख देते हैं, ठीक। एक चीज़ भुला रहे हैं लगता है, ठीक, बीन कहाँ गया जी, अरे यार लो भैया, यहाँ से बीन का प्रयोग कर देते हैं, कर्ता के तुरंत बाद हम क्या कर देते हैं, बीन का प्रयोग कर देते हैं, ठीक है। तो ये था टोटल बनाने का नियम और सूत्र। चलिए वाक्य देखते हैं जिससे हमारा कॉन्सेप्ट ज़्यादा से ज़्यादा क्लियर होगा। पहला यही जो स्टार्टिंग में देखे थे इसी को देख लेते हैं, ठीक। क्या लता वर्षों से गीत गा रही थी, ठीक, तो क्या से स्टार्ट हुआ तो बिना सोचे आपको क्या लिख देना, हैड का लिख देना, हैड हमने लिख दिया, ठीक, हैड हमने यहाँ से लिख दिया। उसके बाद हम क्या बोले, कर्ता, कर्ता के रूप में कौन है, लता है, ठीक है, लता है। अब देखो बीन, बीन के प्रयोग यहाँ कर देना है आपको, बीन कर देना है, ठीक है।
अब मुख्य क्रिया का आईएनजी फॉर्म गा रही है तो गाना का क्या हो जाएगा, सिंग हो जाएगा। ठीक, तो हमने क्या लिख दिया, सिंग, आईएनजी लगा देंगे, सिंगिंग हो जाएगा। ठीक, मुख्य क्रिया लगा देने, कितने वर्षों से, कई वर्षों से, अन्य शब्द क्या ना, कई वर्षों से। ठीक, फॉर ईयर्स। अब फार और सिंस का प्रयोग यदि नहीं देखे हैं तो एक आप प्यारा सा वीडियो Past Perfect Tense में जाइएगा, टेंस की सीरीज में पास्ट परफेक्ट में देखिएगा कि फार का प्रयोग कब होगा और सिंस का प्रयोग होगा, उसमें आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। नहीं तो आप उसमें सिंस और सिंस और फार का प्रयोग लिखिएगा और उसके बाद हमारे बाई हमारे चैनल का नाम लिख दीजिएगा, तुरंत आपका वीडियो अवेलेबल हो जाएगा, वहाँ से आप इजीली देख सकते हैं। ठीक, लता वर्षों से गीत गा रही थी, तो ये आपका सेंटेंस बन के तैयार हो गया। चलिए अब बहुत सारा वाक्य देखेंगे जिससे हमारा कॉन्सेप्ट और अधिक क्लियर होगा। ठीक है, चलिए ये देखते हैं आपका जो भी चीज़ रहेगा। लिखा है क्या वे लोग 1980 से खेती कर रहे थे। ठीक, क्या वे 1980 से खेती कर रहे थे, क्या से स्टार्ट हुआ तो बिना सोचे आपको क्या लिख देना, हैड का प्रयोग लिख देना। ठीक, उसके बाद वे, वे मतलब करता है यानी दे लिख देना है। ठीक, उसके बाद हमें क्या लिख देना है, बीन लिख देना है, इतना तो लिख ही सकते हैं। ठीक, अब करना, करना का क्या हो जाएगा, डूइंग, क्या हो जाएगा, डूइंग। क्या कर रहे हैं, फार्मिंग यानी खेती कर रहे हैं। खेती का मतलब क्या होगा, फार्मिंग। ठीक है, फार्मिंग कब से कर रहे हैं, 1980 से, मतलब हमें पता है तो हम क्या लगाएंगे, सिंस 1980 फुल स्टॉप। ठीक है, फुल स्टॉप नहीं, मार्क ऑफ इंट्रोगेशन, मतलब दे है या sorry had they been doing farming since 1980। ठीक, क्या वे लोग 1980 से खेती कर रहे थे, तो इसका बन के तैयार हो गया। ठीक, अब क्या लिखा, मछुआरे दो माह से मछलियाँ कहाँ पकड़ रहे थे, मछुआरे दो माह से मछलियाँ कहाँ पकड़ रहे थे, तो बीच में आया है, तो सबसे पहले इसे उठा के यहाँ लिखिए, यानी कहाँ का क्या हो जाएगा, वेयर, हम क्या बोले, उसके बाद सहायक क्रिया के रूप में हैड का प्रयोग करना है, उसके बाद कर्ता लिखना, मछुआरे the fisherman, क्या लिख देंगे, the fisherman लिख देंगे। ठीक, अब देखो पकड़ना, कैचिंग, कैचिंग मतलब पकड़ना होता, तो हमने कैच हो मतलब पकड़ना हो सर, उसी का I N G form हमने लगा दिया। कैचिंग किसे पकड़ रहे हैं, मछलियों को पकड़ रहे हैं, the fish. ठीक, अब कितने महीने से, दो महीने से, तो हम क्या लिख देंगे, फॉर टू, टू मंथ। ठीक है, टू मंथ से पकड़ रहे हैं, मार्क ऑफ इंट्रोगेशन, यानी मछुआरे दो महीने से मछलियाँ कहाँ पकड़ रहे थे, where had the fisherman catch the fish for two month. ठीक, तो ये था सेंटेंस, दो सेंटेंस। चलिए और नीचे का सेंटेंस देखते हैं, किसी से और कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा। क्या लिखा है, माली तीन दिन से पौधे को पानी क्यों दे रहा था, ये क्यों है भाई, क्यों दे रहा था। ठीक, तो देखो क्यों बीच में आया तो सबसे पहले उठा के लिखिए वाई बिना सोचे समझे। ठीक, उसके बाद हमें क्या लिखना है, सहायक क्रिया के रूप में लिख दिया। ठीक, अब हमें कर्ता लिखना है तो माली, माली क्या क्या हो जाएगा, द गार्डनर, ठीक है, गार्डनर माली है बाबू, ठीक है। अब क्या कर रहा है, देखिए क्या दिया, वाटर, ठीक, तो वाटरिंग लिख देंगे, क्या लिख देंगे, वाटरिंग, मतलब ये देना का क्या हो जाएगा जी, सही गलत है यहाँ कर रही है, गिविंग कर देते हैं, ठीक, गी, चलिए यहाँ से गिविंग, गिविंग मीन्स क्या होता है, देना, क्या दे रहा है, water the plant, water the plants, ठीक है, वाटर द प्लांट कितने दिन से, तीन दिनों से, फॉर, यहाँ से फॉर थ्री डेज, ठीक, ये full stop mark of interrogation हो गया। Why had the garden giving, giving, ठीक है, giving water the plant, water the plant for three days, ठीक है, क्या मा, क्यों, सुनिए, माली तीन दिनों से पौधों को पानी क्यों दे रहा था, तो ये बन के आपका तैयार हो गया, ठीक है। अब क्या लिखा, क्या अध्यापक एक दिन, सॉरी, क्या अध्यापक एक घंटे से तुम्हें पढ़ा रहे थे, तो देखो क्या दिया, क्या अध्यापक तुम्हें एक घंटे से पढ़ा रहे हैं, क्या सबसे पहले आया तो क्या लिखना हमें, हैड का प्रयोग करना, किसका, हैड का प्रयोग करना। उसके बाद कर्ता तक क्या लिख देंगे, द टीचर. उसके बाद हमें क्या बिना सोचे बीन का प्रयोग कर देना है। उसके बाद पढ़ाना, पढ़ाना का क्या हो जाएगा, टीचिंग हो जाएगी, ठीक। तो हमने क्या कर दिया, टीचिंग यहाँ लिख दिया। किसे, तुम्हें पढ़ा रहे हैं तो यू हो जाएंगे, उस कितने स-, एक घंटे से, फॉर वन आवर, ठीक, वन आवर्स हो जाएगा, ठीक। ये फुल स्टॉप नहीं, मार्क ऑफ इंट्रोगेशन बन गया। Had the teacher been teaching you for one hour, ठीक है। तो ये आपका सेंटेंस था किसके बारे में, past perfect continuous interrogative sentence, ठीक। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे past perfect negative plus interrogative sentence, इसी का सबसे लास्ट पोर्शन यानी past tense का सबसे लास्ट पोर्शन होने वाला है, ठीक। तब तक के लिए बाय।